Hello dear learners, PG is here and welcome you in PG Point. आज के इस वीडियो में हम आपको UPTET से संबंधित संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, चाहे वो आपकी पेपर वन से संबंधित हो, चाहे वो आपके पेपर टू से संबंधित हो, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। आइए शुरू करते हैं आज का आप वीडियो। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा तथा सेशन को शेयर करना नहीं भूलिएगा। देखिए, UPTET जो आपका एग्ज़ाम होता है उसके दो लेवल होते हैं। एक तो होता है आपका कक्षा एक से पाँच के लिए, जिसको आप प्राइमरी लेवल भी बोलते हैं या पेपर वन जिसको कहते हैं। उसके बाद में जो दूसरा पेपर होता है जिसे आप पेपर टू कहते हैं, उसको आप कक्षा छः से आठ के अगर आप शिक्षक या शिक्षिका बनना चाहते हैं तो आपको पेपर टू क्लियर करना होता है। यानी कि यहाँ से क्या समझ में आया, UPTET में दो पेपर होते हैं, पेपर वन और paper two. Paper one primary के लिए होता है और पेपर टू जूनियर के लिए होता है। दूसरी बात, ये जो परीक्षा होती है आपकी, ये ढाई घंटे की होती है और इसका मोड कैसा होता है, एमसीक्यूज होता है। आइए जानते हैं कि आपके एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है। सबसे पहली बात तो ये जो आपका एग्जाम होगा ये आपके एमसीक्यूज यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्नों पर आधारित होगा। दोनों यानी कि पेपर वन और पेपर टू दोनों में एमसीक्यूज ही आते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आएंगे पेपर में। परीक्षा में दो अलग-अलग प्रकार के पेपर होते हैं। क्या मैम इनका सिलेबस भी अलग होता है? इसके विषय में हम आगे चर्चा कर रहे होंगे। कक्षा एक से पाँच के लिए पेपर वन होता है और कक्षा छः से आठ के लिए आपका पेपर टू होता है। ठीक है, यानी कि अगर आप प्राइमरी के मास्टर बनना चाहते हैं तो आपको पेपर वन क्लियर करना पड़ेगा सुपर टेट में बैठने के लिए, और अगर आप कक्षा छः से आठ के मास्टर बनना चाहते हैं तो आपको उससे पहले UPTET का ये पेपर क्लियर करना होगा। अगर आपने सी टेट कर रखा है तो आपको UPTET करने की आवश्यकता है भी और नहीं भी, यानी कि अगर आप चाहें तो कर सकते हैं और नहीं चाहें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। पेपर कुल मैम कितने अंकों का आता है? हमने कहा कुल आपका डेढ़ सौ अंकों का आता है। एक क्वेश्चन आपका एक मार्क्स का होता है। क्या मैम negative marking होती है? किसी भी प्रकार की कोई negative marking आपकी यहाँ पर नहीं होती है। अगर आप सिक्सटी परसेंट मार्क्स ला रहे हैं तो वो आप क्या हैं, पास माने जाएंगे, योग्य माने जाएंगे। और आपके डेढ़ सौ प्रश्न डेढ़ सौ मिनट के होते हैं, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए आपको एक नंबर मिलता है। आइए समझते हैं कि क्या रहता है एग्जाम का पैटर्न। अगर मैं प्राइमरी लेवल पेपर वन की बात करूं, जो आपका पेपर वन होता है प्राइमरी लेवल का, तो उसमें आपके बाल विकास और शिक्षण पद्धति के तीस प्रश्न आते हैं, तीस अंक के आते हैं। जो आपका पर्यावरण विज्ञान होता है, ईवीएस वाला पोर्शन है ना, इसके आपके तीस प्रश्न आते हैं, तीस अंक के। भाषा एक जो आपकी Hindi ही होती है, उसमें आपको कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा। लैंग्वेज जो होती है वो एक तो आपकी Hindi ही रहेगी, यानी कि उसमें आपको कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा। उसके तीस क्वेश्चन तीस नंबर के आपको करने ही पड़ेंगे। ठीक है, एक लैंग्वेज होती है जिसमें आपको ऑप्शन मिलेंगे। ऑप्शन जो मिलते हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं मैम? हमने कहा उसमें आपको उर्दू मिल सकता है, English मिल सकता है, है ना, इस तरीके से कुछ आपको ऑप्शंस मिलेंगे, तो जिससे आप चाहें उससे आप लैंग्वेज टू भी भर सकते हैं।
उसके भी आपके तीन, तीस क्वेश्चन होंगे, तीस अंक के। फिर होता है मैथ्स, मैथ्स के भी तीस क्वेश्चन तीस अंक के होते हैं। इस तरीके से कुल आपके डेढ़ सौ क्या होते हैं भैया, क्वेश्चंस होते हैं। मैम कितने मार्क्स के होते हैं? हमने कहा डेढ़ सौ ही आपके मैक्सिमम मार्क्स होते हैं। क्या मैम negative marking होती है? तो हमने कहा कि आपकी negative marking नहीं होती है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। इसी तरीके से आइए हम समझते हैं पेपर टू का पैटर्न क्या होता है। अगर आप जूनियर के लिए यानी सिक्स टू एट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये रहा आपका पेपर टू का पैटर्न। पेपर टू में आपके तीस प्रश्न बाल विकास और शिक्षण पद्धति से ही आते हैं। क्या मैम इसका ये बाल विकास वाला सेक्शन पेपर वन दोनों सेम होता है? हमने कहा नहीं, उसका लेवल थोड़ा कम होता है, इसका लेवल थोड़ा सा ज़्यादा होता है। उसके बाद में देखिए, अगर आप मैथ्स के स्टूडेंट हैं तो आप विज्ञान और गणित को सेलेक्ट करोगे तो साठ प्रश्न साठ अंक के उससे आएंगे। अगर आप मान लो विज्ञान और गणित के नहीं हैं, आपने बीए लिया था, है ना, तो आप सामाजिक विज्ञान चूज़ कर लोगे, ठीक। जिन्होंने अपना स्नातक या आपने डीएलएड किया है, है ना, ये जो एग्ज़ाम का विज्ञान और गणित है या सामाजिक विज्ञान लेना है, ये आपकी चॉइस और स्पेशली बीएड वालों की अगर मैं बात करूँ तो उनके पेडागॉजी सब्जेक्ट्स पर निर्भर करता है, ठीक है। तो अगर आपने के पेडागॉजी सब्जेक्ट्स मैथ्स और फिजिकल साइंस ये सब थे तो आप विज्ञान और गणित लीजिए। अगर आपके pedagogy subjects geography, English, Hindi ये सब थे तो आप जो है सामाजिक विज्ञान लीजिए, जिसके आपको साठ क्वेश्चन साठ अंक के करने होंगे। लैंग्वेज वन एस उसी तरीके से यहाँ पर भी आपके तीस क्वेश्चन तीस नंबर के आने हैं, जो कि आपके Hindi रहेगी। उसके बाद में एक लैंग्वेज में आपको ऑप्शन मिलता है, उसमें आप English भी ले सकते हैं और अदर लैंग्वेज भी ले सकते हैं। इसके अलावा जो भी आपकी जानकारी है वो अभी हम आपको और समझाने वाले हैं। तो देखिए, अगर आप भी देने जा रहे हैं UPTET का एग्जाम तो चक्षु पब्लिकेशन की one of the best book आपके सामने है। ये हम सबसे पहले प्राइमरी लेवल के लिए बात कर रहे होंगे, जो इनकी स्टडी GUIDE BOOK आती है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से भी ले सकते हैं। मार्केट में भी चक्षु पब्लिकेशन के नाम से ये अवेलेबल है, आप वहां से भी ले सकते हैं। साथ में इस पुस्तक के अंतर्गत आपको पेपर वन जो आपका कक्षा एक से पाँच के लिए होता है, उससे संबंधित तीन हज़ार से ज़्यादा अध्यायवार यानी कि लेसन वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे व्याख्यात्मक हल के साथ में, जो इस पुस्तक की खासियत है। इसके साथ में चार सॉल्व पेपर्स साथ में विश्लेषण चार्ट के साथ में मिलेंगे। आइए हम एक एक करके आपको सब चीज़ें विस्तार पूर्वक दिखा देते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि सबसे पहले इन्होंने जो आपका latest syllabus है उसी के अकॉर्डिंग पूरी बुक को डिज़ाइन किया है। कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन किस साल बने थे, इसी को हम कहते हैं विश्लेषण चार्ट, जिसको इन्होंने हर एक सब्जेक्ट वाइज दिखाया है। उसके बाद में सबसे पहले जब आप इस बुक को खोलेंगे तो आपको UPTET के हल प्रश्न पत्र मिलेंगे। इसके साथ में जो भी हल होगा वो व्याख्यात्मक होगा, यानी कि प्रश्न एक का आंसर ए है तो वो ए क्यों है ये तक बताया गया है।
उसके बाद में जैसे कि मान लीजिए आपका पहला जो भाग एक है, सेक्शन ए है बाल विकास का, वो आपका पेज नंबर वन से नाइनटीन तक दिया होगा। इस तरीके से ये इनका इंडेक्स है। सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर को पेपर देखने को मिलेगा, जो कि हल हमने आपको बता दिया है कि कैसा होगा। व्याख्यात्मक, व्याख्यात्मक कैसा होता है मैम वो भी दिखा दीजिए। हमने कहा जैसे डेढ़ सौ क्वेश्चन नंबर तक आता है आपका पेपर, डेढ़ सौ प्रश्न आते हैं, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन बी जैसे इन्होंने यहाँ पर दे दिया, लेकिन इसका आंसर बी क्यों है? मान लो आपने सी लगाया था, अब आप जानना चाहते हैं कि इसका आंसर बी क्यों है, तो यही होता है व्याख्यात्मक हल, जो इस बुक की क्या है, खासियत है। इस बुक को आप मार्केट के साथ साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से भी मंगा सकते हैं। इसके अलावा इनका प्राथमिक स्तर पर एक आपका प्रैक्टिस सेट भी आता है। प्रैक्टिस सेट में मैम क्या दिया है, हमने कहा प्रैक्टिस सेट में 2000 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न है, ये भी व्याख्यात्मक हल के साथ में, साथ में 15 प्रैक्टिस सेट और शॉर्ट सॉल्व पेपर हैं चक्षु पब्लिकेशन के, जो कि आप ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन मार्केट से भी ले सकते हैं। अगर आप बेहतरीन तरीके से अपने एग्जाम को क्लियर करके अच्छे नंबरों से UPTET की परीक्षा क्लियर करना चाहते हैं तो। तो इस तरीके से आप ऑलरेडी देख चुके हैं कि पेपर वन में आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ नंबर के विदाउट negative marking आने। सेम पेपर टू में भी ऐसा ही होता है, बस वहाँ पे डिफरेंस ये होता है कि अगर आप मैथ्स स्टूडेंट हैं तो आप विज्ञान और गणित सेलेक्ट करिएगा तो साठ क्वेश्चन उसके आएंगे, और अगर आप सोशल सोशल साइंस के हैं, सामाजिक विज्ञान वाले हैं, तो आप उसको सिलेक्ट करिएगा तो एस एस टी के आपके पचास, सॉरी तीस क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। इस तरीके से कुल आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ अंक के आएंगे विदाउट negative marking के। कुछ आपके क्वेश्चंस जो बच्चे कमेंट सेक्शन में आए दिन कमेंट करते हैं उनके हम रिप्लाई देते हैं आपको। बच्चे का क्वेश्चन रहता है कि मैम क्या UPTET syllabus हर वर्ष बदलता है? हमने कहा हर वर्ष तो नहीं बदलता है, लेकिन इस वर्ष बदलने की संभावनाएं हो सकती हैं। मैम क्या बदल सकता है, क्या सीडीपी नहीं आएगी? हमने कहा नहीं, ऐसा नहीं है। हमने कहा देखिए नया इस बार जो है वो नया आयोग बनेगा। भाई पहले तो नहीं बदलता था, लेकिन अब अगर नया आयोग बनेगा तो सीधी सी बात है आपके घर में कोई ना कोई नया मेंबर आता है तो कुछ ना कुछ तो बदलाव लेकर के आता है। तो उसी तरीके से नया आयोग बनेगा तो कोई ना कोई चेंजमेंट्स होगा। जैसे इस बार आपने सी टेट में देखा एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी से निपुण से क्वेश्चन पूछे गए, बहुत से ऐसे टॉपिक से जिससे क्वेश्चन पूछे गए। तो उसी तरीके से ये हो सकता है कि ये लोग भी नए सिलेबस में, ऐसा नहीं है कि सी डी पी नहीं आएगी, मैथ्स नहीं आएगी, ई वी एस नहीं आएगी, सब कुछ वो तो आएगा ही आएगा, उतना तो आप पढ़िए, प्रैक्टिस करिए ही करिए। लेकिन उसके अलावा हो सकता है वो उसमें एक दो टॉपिक्स इंक्रीज कर दें एन ई पी से संबंधित। UPTET syllabus कौन निर्धारित करता है? देखिए अब तो नया आयोग ही निर्धारित करेगा, क्योंकि जैसा कि धरना प्रदर्शन अभी आपने देखा लखनऊ में हुआ था, तो उसके बाद से ये हुआ कि UPTET की परीक्षा नया आयोग ही करवाएगा। हम्म, लेकिन उससे पहले कौन करता था? उससे पहले आपका Uttar Pradesh basic education board जो होता था वो करता था। अब देखो नया आयोग ही करेगा, लेकिन वो कब बनता है उस पर अभी खैर चर्चाएं चल रही हैं। क्या UPTET परीक्षा के पेपर वन और पेपर टू के लिए निर्धारित सिलेबस समान है? ऐसा नहीं है। कोई जो पेपर वन का सिलेबस है, जो पेपर टू का सिलेबस है, उसमें सिमिलैरिटी नहीं है। वो अलग की बात है कि पेपर वन में भी सी डी पी आनी है, पेपर टू में भी सी डी पी आनी है, लेकिन इनमें अंतर होता है लेवल का।
ठीक, क्वेश्चन और बच्चों के कमेंट्स आते हैं कि मैम क्या पेपर वन और पेपर टू में पूछे गए प्रश्नों की कठिनाई स्तर क्या होता है। हमने कहा कि जो भी कठिनाई स्तर होता है वो आपका बारहवीं कक्षा तक का होता है। उसके बाद में पेपर वन और पेपर टू के लिए मार्किंग स्कीम क्या होती है। मार्किंग स्कीम का मतलब है कि देखो हर एक अगर आप सही उत्तर करोगे तो उसके लिए आपको एक अंक दिया जाएगा, और अगर आप गलत उत्तर करते हो या क्वेश्चन को उत्तर ही नहीं करते हो, यानी कि क्वेश्चन छोड़ आते हो पेपर में, तो उसके लिए कोई आपको negative marking नहीं है, है ना। आपने जितने अटैम्प्ट किए, मान लो पचहत्तर क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं तो आपके पचहत्तर में से साठ सही है तो आपको साठ अंक मिलेंगे, है ना, और कोई भी प्रकार की negative marking नहीं है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करना नहीं भूलिएगा। उसके अलावा अब हम आपको एक एक सब्जेक्ट का डिटेल्ड सिलेबस देंगे। अगर आप एक एक सब्जेक्ट का डिटेल्ड सिलेबस चाहते हैं या हम UPTET की तैयारी किस चैनल से करें, कहाँ से करें, UPTET की तैयारी करने से पहले किन बातों का मैम ध्यान रखना चाहिए, इससे संबंधित अगर आपको चीज़ें जाननी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा कि मैम UPTET की सभी जानकारी दीजिए, तो हम आपके लिए और भी वीडियोस इससे संबंधित बनाते रहेंगे। सभी जानकारी लेटेस्ट अपडेट्स टीचिंग एग्जाम से रिलेटेड के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा तथा बीएड की पढ़ाई के लिए भी आप हमसे जुड़े रहिएगा। हमारी इंस्टाग्राम आईडी है PG Point ऑफिशियल के नाम से, आप हमसे वहाँ से भी जुड़ सकते हैं। हमारा टेलीग्राम चैनल PG Point के नाम से है, आप हमसे वहाँ से जुड़ सकते हैं। PG Point के नाम से हमारा ऐप भी है, जहाँ पर बहुत जल्द हम आपको पीडीएफ फॉर्मेट में नोट्स भी प्रोवाइड करवाएंगे UPTET के, ठीक है। तो PG Point ऑफिशियल के नाम से हमारी इंस्टाग्राम आईडी, आप वहाँ से भी जुड़ सकते हैं। ये थी एक छोटी सी जानकारी। जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना नहीं भूलिएगा। वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन नहीं भूलिएगा। धन्यवाद।